अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। आज के लिए कुछ स्पेशल लेकर आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं मसालेदार छल्ली, जिसे आप छल्ली, बूटा या फिर कॉर्न भी कहते होंगे। ये हम बनाएंगे स्ट्रीट स्टाइल में। इसके लिए आपने पाँच से छः छल्लियाँ ले लेनी है, उन्हें पहले आपने छील लेना है। छीलने के बाद आपको चाहिए होगा एक प्रेशर कुकर, क्योंकि प्रेशर कुकर के बगैर अगर आप इसे बॉयल करेंगी तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट हो सकता है। तो आपने इसे प्रेशर कुकर में डालने के बाद इतना पानी डालना है जितने में आपके ये जो कॉर्न है अच्छे से डिप हो जाएँ। जब आपके कॉर्न डिप हो जाएँ उबालने वक्त तो आपने इसमें नमक ऐड करना है ताकि नमक का एक टेस्ट आ जाए, खाली पानी के साथ नहीं उबालना है। स्टीम आपने तकरीबन इसे 20 मिनट तक की देनी है। यहाँ पे मैं कुकर बंद करके इसे मैं मीडियम फ्लेम पे 20 मिनट की स्टीम के साथ इसे उबालूंगी और उबालते ही अब आपको मैं चेक करा देती हूँ। ये तकरीबन 20 मिनट उबली हैं इस प्रेशर कुकर में। अब हमने क्या करना है, इनका एक मसाला बनाना है जो कि स्ट्रीट स्टाइल मसाला होता है, वो एक डिफरेंट ही होता है। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक चम्मच के लिए नमक, एक चम्मच चाहिए होगी आपको लाल मिर्च पाउडर। ये काफ़ी spicy होता है तो इसमें बहुत सारे मज़ेदार से स्पाइसेस डलने वाले हैं। इसके अलावा डाल लेते हैं हम यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च। लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे और कुटी हुई लाल मिर्च भी डालेंगे। इसके अलावा डाल लेते हैं यहाँ पर हम काला नमक। काला नमक भी एक चम्मच डाल रही हूँ। इसके अलावा डाल लेते हैं एक बड़ा चम्मच चाट मसाला। ये होममेड चाट मसाला है। अब इस सबको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, वो मैंने स्किप किया है, मैंने नहीं डाला क्योंकि मैंने जो चाट मसाला है होममेड चाट मसाला है और मेरे चाट मसाले में आमचूर ऑलरेडी है। लीमू की मदद से आपने क्या करना है, उबली हुई छल्ली को अच्छे से मसाला लगा लेना है। मसाला अपनी मर्ज़ी से लगाएं, ज़्यादा तीखा करना चाहते हैं ज़्यादा तीखा करें, अगर कम लगाना चाहते हैं तो कम लगा सकते हैं। ये इतनी झटपट से बनने वाली रेसिपी है कि आप अगर इन दिनों ये ट्राई करेंगे तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। अब आ चुका है कॉर्न का सीज़न, तो एंजॉय करें अपनी मज़ेदार सी रेसिपी और मुझे बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।